AIMS, All India Institute of Medical Sciences. नजाने कितने ही स्टुरेंट्स का सपना होता है AIMS से अपनी स्टुरीज को कम्प्लीट करने का. ये मुक्ण आपको मिल सकता है, इसलिए वीडियो इंफोर्मेटिव है, इंपोर्टेंट है, आखिर तक जरूर देखना. My name is Parman Khan and you are watching Chalk Talk Tutorials. आज मैं बताने वाला हूँ आपको AIMS PG के बारे में बहुत इंपोर्टेंट बात हैं. चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले AIMS MSC. हम MD या MS के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि वो थोड़ा सा डिफरेंट, मतलब हमारे बात से अलग हो जाता है. तो AIMS MSC में काफी सारे कोर्सिज ओफर करते हैं सब्जेक्ट में जैसे की MSC in Biochemistry, MSC in Physiology, Anatomy और ये सब MSC Nursing में भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं. उसके लिए मैं एक dedicated वीडियो बनाऊँगा कि MSC में कितने कोर्सिज हैं. उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपके पास notification पहुँच जाएं जब भी मैं वीडियो अपनोड करूँ. चलिए शुरू करते हैं हम अपनी important information से. जो exam conduct कराते हैं AIMS, वो completely online है और CBT है. CBT का मतलब है computer based test. इसमें जो इन्होंने इसका interface रखा है exam का वो बहुत ही neat and clean है. इसके इतना neat and clean है कि इन्होंने syllabus के बारे में अपनी website के उपर भी नहीं बताया कि इसका proper syllabus क्या होगा. लेकिन कहीं न कहीं से information इकर्टी करके उसके उपर भी मैं video बनाऊँगा तो वो भी आप देख लेना आपके लिए बहुत important रहेगी अगर आप preparation कर रहे हैं MSC के लिए. तो इसके पारे में और में important बाते आपको बताऊँ यह जो exam होगा इसमें total 90 marks पूछे जाएंगे MSC में. MSC चाहिए आप plain anatomy, physiology, biochemistry में करें या MSC nursing में करें या फिर M-biotech को. इनका pattern same है. Pattern के ओपर एक dedicated और अलग से वीडियो आएगा लेकिन यह general information है इसमें मैं आपको बता देता हूँ. टोटल 90 questions पूछे जाएंगे. 90 questions में से हर एक question के लिए one mark allowed किया गया है. यानिके 90 questions है, 90 marks है और जो time है वो भी है 90 minutes. अब इसके अलावा इन्होंने ज़्यादा कुछ information बताई है नहीं. negative marking के बारे में बताया है कि अगर आप एक question गलत करते हैं तो उसके लिए minus 1 by 3 deduct हो जाएगा. मैं मैंत में कमज़ोर हूँ. आप calculate कर सकते हैं कि एक number का 1 by 3 कितना होगा. वन कोशन गलत करने पर 1 by 3 deduct होगा आपके total score में से. उसके बाद इसके इस से related कुछ और important बाते हैं मैं वो आपको बताता हूँ. नेक्स्ट important बात है exam fees related. अगर आप form भरते हैं तो आपको बता दूँ कि जो general और OBC category के लिए fees रखी गई है वो है 1000 रुपीज और जो SC, ST categories हैं उनके लिए जो exam form की fees रखी गई है वो है 800 रुपीज. यह हो गया इसके बाद में अगर आपको कोई queries हैं आपको कुछ information लिखनी है AIMS को तो उसके लिए इन्होंने अपनी email ID दी हुई है जो है aims.reg.gmail.com मैंने description में इसको दे दूँगा अगर आपको कुछ लिखना है AIMS को mail करना है तो आप कर सकते हैं इनकी official website के बारे में मैं आ सारे notification वहीं पर आएंगे, कब exam form निकलेंगे, कब इसका exam होगा, dates और result कब आएगा, वो result भी यहीं declare होगा, जितने exams हैं AIMS के इसी website के ओपर सारी information आती है, website को जाईए आप और जो है इसको regularly visit करते रही है अगर आप exam की preparation कर रहे हैं AIMS में, तो यह कुछ बाते थी important थी मैं मैंने सोचा, आपको बता दूँ, शायद आपके काम आजाए, आपका सपना पूरा हो जाए, AIMS में admission लेने का, इसके बाद अब मैं आपको फिर से कहूँगा, subscribe कर लीजिए, ताकि आपके पास notification पहुंच जाए, जब भी मैं AIMS या कोई important चीज, topic से related video upload करूँ, जल्दी मि important बाते भी मैं इसमें आपको बताऊँगा, important dates, कब आपके form आएंगे, कब आपका exam होगा, admit card, admission process क्या है, इसके ओपर भी video बनाऊँगा, counseling कैसे होती है, कितने courses offer किये जाते हैं, MSC में आपको जिनमें आप MSC कर सकते हैं, तो ये सारी important videos होंगे, subscribe कर लीजिए, notification पहुंच जा कर दो